इलाहाबाद शब्द के अक्षरों से बनने वाले क्रमचयों की संख्या ज्ञात करना सीखेंगे। तो यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि इसने इसमें से कुछ फिक्स अक्षरों को लेने को नहीं कहा गया है, बल्कि इसने क्या कहा गया है कि इस पूरे शब्द के अक्षरों से कितने क्रमचय बन सकते हैं। तो ध्यान क्या रखना है, आपका जो क्रमचय का जनरल फॉर्मूला होता है वो होता है N P R is equal to N factorial बटे एन माइनस आर फैक्टोरियल. और इसमें कंडीशन क्या रहती है कि कोई भी अक्षर को दोहराया न जाए, ठीक है। लेकिन इसमें देखिए आपका ए ए ए ए कितनी बार आ रहा है, चार बार आ रहा है, ओके। एल एल कितनी बार आ रहा है, दो बार। उसके अलावा कोई भी आपका रिपीट नहीं हो रहा है। तो ऐसी कंडीशन में आप क्रमचयों को ज्ञात करने के लिए यह सूत्र काम में लेंगे, अपना एन फैक्टोरियल बट्टे एन वन फैक्टोरियल गुणा एन टू फैक्टोरियल गुणा N three factorial dash dash, जहाँ पर N one N two N three क्या है, ये आपके रिपीटेड अक्षरों की संख्या। तो एन वन कितना हो गया चार, एन टू कितना हो गया आपका दो, तो आपके क्रमचय कितने आ गए। एन क्या होता है टोटल, इसमें अक्षर कितने हैं, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ये आ गया नौ फैक्टोरियल बट्टे फोर फैक्टोरियल गुणा टू फैक्टोरियल। कैलकुलेशन करते हैं, नाइन गुणा एट गुणा सेवन गुणा सिक्स गुणा फाइव गुणा फोर फैक्टोरियल, और बट्टे में क्या है दोस्तों आपका फोर फैक्टोरियल गुणा टू फैक्टोरियल। टू फैक्टोरियल कितना होता है आपका टू, फोर फैक्टोरियल से फोर फैक्टोरियल आपका कट गया, ठीक है। और इस टू से ये आपका कट गया फोर टाइम, इसका गुणा करते हैं आपका आता है थर्टी, इसको गुणा करते हैं आता है one twenty, okay. One twenty के साथ यहाँ पे आप सात का गुणा करते हैं तो आता है आपका सात शब्दा एक, आठ सौ चालीस, आठ सौ चालीस का अगेन नाइन के साथ गुणा करते हैं तो आपका जीरो सिक्स थ्री, ये आपका सेवेंटी फाइव, यानी आपके पास आ गया सेवेंटी फाइव सिक्स ज़ीरो, ओके। ये क्या है कुल क्रमचय की संख्या जो कि इलाहाबाद शब्द से बनेंगे सात हज़ार पाँच सौ साठ, ओके। अगले video में अगले क्वेश्चन में फिर मिलते हैं। क्रमचय के खूब सारे video आए हुए हैं, सबकी सीरीज पूरा देखेंगे तो पूरा समझ आ जाएगा।